हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. और आज की इस Video में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ kurkureroll की रेसिपी। तो चलो जल्दी से ये Video स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने दो चम्मच रिफाइंड ऑयल डाला है और एक बार ऑयल जैसे गर्म हो जाएगा इसके बाद मैं इसमें प्याज डालूँगी। तो इसके लिए मैंने एक प्याज लिया है जिसे बहुत ज़्यादा फाइनली का, काट लिया है और इसे मैं तब तक फ्राई करूँगी जब तक कि हल्का सा लाइट ब्राउन कलर ना आ जाए या फिर आप बोल सकते हैं हल्का सा ट्रांसपेरेंट ये ना हो जाए। तो जैसे कि देख सकते हैं एक से दो मिनट मुश्किल से ये लेता है और जैसे कि आप देख सकते हैं ये हल्का सा लाइट ब्राउन कलर इसमें आना स्टार्ट हो भी गया है। तो इसके बाद हम बाकी इंग्रेडिएंट डालेंगे। तो इसके अंदर मैं आलू डाल रही हूँ। तो मैंने दो से तीन आलू लिया है जिसे मैंने बहुत छोटा-छोटा काट लिया जैसे कि आप देख सकते हैं, और इसे मैं दो मिनट तक के लिए फ्राई कर लूँगी पहले और इसके बाद हम बाकी इंग्रेडिएंट्स डालेंगे। तो जैसे कि देख सकते हैं अब आलू भी हल्का सा फ्राई हो चुका है। तो इसके बाद हम बाकी वेजीज डालेंगे। तो इसके लिए मैंने आधा कैप्सिकम लिया है जिसे मैंने बहुत ज़्यादा फाइनली काट लिया है। बहुत छोटा-छोटा आपको करना है, आप चाहें तो इसे डाइस भी कर सकते हैं। इसके बाद इसके अंदर मैंने एक फाइनली चॉप्ड कैरेट डाला है, इसे भी मैंने बहुत ज़्यादा छोटा-छोटा काट लिया है। इसके बाद फिर मैं इसे एक बार मिक्स कर लूँगी। मिक्स करने के बाद हमें इसे अच्छे से पका लेना है। उससे पहले हम इसके अंदर एक चम्मच जैसा पेपर पाउडर डालेंगे और हल्का सा नमक डालेंगे। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार एडजस्ट कर सकते हैं। इसके बाद मैं इसमें हल्का सा एक बार मिक्स कर लूँगी और इसकी कुकिंग हम मीडियम फ्लेम पे करेंगे। और इसके बाद हमें जो वेजीज़ है उसे अच्छे से पका लेना है। तो ढक के मीडियम फ्लेम पे ये मुश्किल से आठ से दस मिनट का टाइम लेता है। तो क्वांटिटी के हिसाब से आप देख सकते हैं। तो हमें जब हमें इसे तब तक कुक करना है जब तक कि सारे जो वेजिटेबल्स हैं वो कुक ना हो जाए। तो जैसे कि देख सकते हैं जो वेजिटेबल्स हैं वो कुक हो चुके हैं। इसके बाद इसके अंदर मैंने एक चम्मच विनेगर डाला है, साथ में एक चम्मच मैं सोया सॉस डाल रही हूँ, दो चम्मच इसके अंदर मैं ग्रीन चिली सॉस डाल रही हूँ, इसके साथ दो चम्मच मैंने टोमेटो केचप डाला है। और अब मैं इसे भी एक बार अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ। मिक्स करने के बाद हमें हल्का सा लाइक एक मिनट तक के लिए पका लेना है। हाई फ्लेम पे आप पका सकते हैं इसे, ताकि हल्का सा जो सॉस का कच्चापन है वो चला जाए। तो जैसे कि देख सकते हैं हमारी फिलिंग जो है वो ऑलमोस्ट रेडी हो चुकी है। तो क्योंकि ये kurkureroll है तो इसके अंदर हम एक कुरकुरे, कुरकुरे मसाले का जो पैकेट होता है वो पूरा डाल देंगे और एक बार इसे मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हमें तुरंत फ्लेम बंद कर देना है और इसके बाद हम इसे साइड में रख देंगे। तो अब हम चलते हैं अपने आटे बनाने की प्रोसेस में। तो इसके लिए मैंने एक कप आटा लिया है। इसके बाद मैं वन फोर्थ कप इसके अंदर मैदा डाल रही हूँ। इसके बाद मैंने आधा चम्मच इसके अंदर नमक डाला है और अब मैं एक बार इसे मिक्स कर ले रही हूँ। मिक्स करने के बाद जैसे आप आटे का डो बनाते हैं ना, उसी तरह से हमें ये डो बना लेना है। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के आप जिस तरह से मैं दिखा रही हूँ उस तरह से आटे का जैसा डो बनता है सेम उसी तरीके से हमें इसे बना लेना है। पानी की क्वांटिटी आप थोड़ी-थोड़ी करके डालें ताकि ये आटा जो है ना वो गीला ना बने। तो जैसे कि देख सकते हैं मैंने कुछ इस तरह से अपना आटा रेडी कर लिया है और ये ऑलमोस्ट हो चुका है। तो इसके ऊपर अब हल्का सा ऑयल डाल देंगे ताकि you know थोड़ा जो स्टिकीनेस होता है ना वो कम हो जाता है, इसकी वजह से हम हल्का सा इसके अंदर ऑयल डाल रहे हैं, एक चम्मच जैसा है। और अब मैं इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ और इसके बाद इस डो को हम 10 से 20 मिनट तक के लिए साइड में रख देंगे और उसके बाद ही हम बनाएंगे। डो को रेस्ट करना ज़रूरी है ताकि हमारी जो रोटियां हैं ना वो काफ़ी अच्छी बने, इसी की वजह से। तो जैसे कि देख सकते हैं, और 20 मिनट के बाद एक बार मैं हल्का सा इसे फिर से मिक्स कर लूँगी और इसके बाद फिर हम इसका छोटा-छोटा डो बॉल्स बना लेंगे। तो आपको जिस साइड साइज़ का रोटी बनाना है आप उसी साइज़ का जो डो है वो ले लें और अब जैसे हम रोटी बनाते हैं इसी की इसी के सेम तरीके से हम इसे बना लेंगे। इसमें थोड़ा सा जो रोटी होता है ना हल्का सा मोटा और थोड़ा ज़्यादा बड़ा होता है, तो आप इसी चीज़ का ध्यान रखें, वरना फिर नॉर्मल जैसे रोटियां आप बनाते हैं उसी के हिसाब से बना सकते हैं। इवन आप चाहें तो पतली रोटियां भी बना सकते हैं, आपको जिस तरह का पसंद है उस तरह का आप बना लें। और इसके बाद तवा के ऊपर इसे रख के जैसे रोटियां हम सेकते हैं उसी की तरह हम रोटी इसे सेक लेंगे, दोनों तरफ ऑयल लगा के। और जैसे कि देख सकते हैं हल्का हल्का ब्राउन कलर भी आ रहा है इसके ऊपर, तो दोनों साइड में हम हल्का हल्का ऑयल अप्लाई करेंगे और हम अपनी रोटियों को अच्छे से पका लेंगे। ये जो रेसिपी है ये मेरी रेसिपी है और मेरे घर वाले इसे बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं और मैंने सोचा क्यों ना मैं इसकी रेसिपी आप सबके साथ शेयर करूं, इसी वजह से मैं इसे आपके साथ शेयर कर रही हूँ। I hope आप सबको ये बहुत ही अच्छी लगेगी। तो जैसे कि देख सकते हैं रोटियां ऑलमोस्ट पक चुकी हैं, तो दोनों तरफ से अच्छे से प्रेस करके हमें क-, बनाना है ताकि अच्छे से पक जाए। हल्का सा मैदा हमने इसके अंदर डाला है ताकि वो जो ल-, लचक होती है ना रोटी में, अ, रोल वाली रोटी में, वो आ जाए इसी की वजह से। तो जैसे कि देख सकते हैं अच्छे से ब्राउन कलर भी आ गया है, तो इसका मतलब हमारा जो रोटी है वो बिल्कुल भी रेडी है। तो इसके ऊपर अब क्या करेंगे, हल्का सा हम टोमेटो केचप डाल देंगे और हल्का सा ग्रीन चिली सॉस। इसकी क्वांटिटी आप अपने स्वाद के अनुसार वेरी कर सकते हैं। और जैसे कि देख सकते हैं मैंने एक चम्मच की हेल्प से इसे अच्छे से स्प्रेड कर दिया है। और इसके बाद हम क्या करेंगे, हमारा जो फिलिंग हमने बनाया है kurkureroll का उसे ले लेंगे और जिस क्वांटिटी में आपको पसंद है उस क्वांटिटी में आप लें और एक चम्मच की, अ, हेल्प से हम हल्का सा स्प्रेड कर लेंगे। स्प्रेड करने की वजह से ना काफ़ी अच्छा you know integrated test आता है इसके अंदर, जो मैंने ऑब्ज़र्व किया है, इसी की वजह से मैं करती हूँ। आप चाहें तो डायरेक्टली भी डाल के बाकी इंग्रेडिएंट्स डाल सकते हैं, बट स्प्रेड करने से काफ़ी अच्छा टेक्सचर आता है। इसके बाद इसके ऊपर मैं हल्का सा अनियन रिंग्स डाल रही हूँ, हल्का सा तोड़ दे रही हूँ उसे। साथ में फाइनली चॉप्ड कोरिएंडर लीव्स डाल रही हूँ, धनिया पत्ता, साथ में हल्का सा ब्लैक सॉल्ट डाल रही हूँ।
इसके साथ साथ चाट मसाला डाल रही हूँ और इसके ऊपर से मैं थोड़ी सी भुजिया डाल देती हूँ। आप चाहें तो इन चीज़ों को स्किप कर सकते हैं या फिर आपके हिसाब से आप एडजस्ट कर सकते हैं। और फाइनली इसके ऊपर हल्का सा नींबू का रस डाल रही हूँ। और इसके बाद जैसे कि आप देख सकते हैं मैं इसे अच्छे से रोल कर ले रही हूँ। हल्का सा अंदर की तरफ दबा के आप करिए ताकि सारी चीज़ें इंटैक्ट रहें। आप चाहें तो बटर पेपर या फिर जो नॉर्मल पेपर होता है ना उसमें भी रोल के करके सर्व कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा लगता है। तो जैसे कि देख सकते हैं हमारा रोल बिल्कुल भी रेडी है। अम, आप चाहें तो बीच में से इसे काट सकते हैं ताकि ये काफ़ी अच्छा लगे, या फिर जैसे आप देख सकते हैं रोल की तरह वैसे भी खा सकते हैं। आपके पास दोनों ऑप्शन है और हमारा जो kurkureroll है वो बिल्कुल भी रेडी है। तो I hope आज की ये रेसिपी आप सबको पसंद आई होगी। अगर आई तो हमारे Channel को ज़रूर SUBSCRIBE करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं ये कैसी लगी आप सबको। तो चलो अब हम मिलते हैं अपनी अगली Video में। Bye everyone.